RSS नेता इंद्रेश कुमार ने लोकसभा चुनाव परिणाम पर टिप्पणी की है। उन्होंने बीजेपी को अहंकारी और इंडिया ब्लॉक को राम विरोधी बताया है। उन्होंने बीजेपी के लिए कहा कि उन्होंने राम की भक्ति की, लेकिन अहंकार आ गया, इसलिए सबसे बड़ी पार्टी तो बनी लेकिन जितनी ताकत मिलनी चाहिए थी उतनी नहीं मिली। इंद्रेश कुमार तेरह जून को जयपुर को कनौता में रामरथ अयोध्या यात्रा पूजन समारोह में बोल रहे थे। हालांकि उन्होंने सीधे तौर पर किसी पार्टी का नाम नहीं लिया। सत्ताधारी बीजेपी के बारे में इंद्रेश कुमार ने कहा, लोकतंत्र में रामराज्य का विधान देखिए, जिन्होंने राम की भक्ति की लेकिन अहंकारी हो गए, उसे दो सौ इकतालीस पर रोक दिया, सबसे बड़ी पार्टी बना दिया, लेकिन जो वोट और ताकत मिलनी चाहिए थी वो भगवान ने अहंकार के कारण रोक दी। इससे पहले भी आरएसएस चीफ मोहन भागवत ने भी चुनाव राजनीति और राजनीतिक दलों के रवैये पर बात की थी। उन्होंने कहा, इस बार चुनाव ऐसे लड़ा गया जैसे ये युद्ध हो। जिस तरह से चीजें हुई है, जिस तरह से दोनों पक्षों ने कमर कसकर हमला किया है, उससे विभाजन होगा, सामाजिक और मानसिक दरारें बढ़ेंगी।